हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने चैनल HINDIMIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, जो आज हम टॉपिक लेकर आए हैं, टॉपिक है UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY का BA FIRST YEAR का पेपर, यानी कि बी ए एच एल इसका कोड है 101। जैसे कि आपको मालूम है, UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY में जो है बीए हिंदी भी है और बीए हिंदी के जो कोड हैं, जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनका 101, 102 उनके दो पेपर होते हैं। और फिर बीए सेकेंड ईयर के जो होते हैं एक दो सौ एक, दो सौ दो, और फिर जब थर्ड ईयर के बच्चे होते हैं उनका 301 और 302, ऐसे उनके पेपर पढ़ते हैं। लेकिन आज जो हम आपके लिए लेकर आए हैं वह है तो 101 BA FIRST YEAR के बच्चों के लिए। यहाँ पर लिखा भी है बैचलर ऑफ आर्ट बीए, ठीक है। ये फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए और ये पेपर 2017 का है। ये मार्क्स का आया था 70 का और 3 घंटे का ये पेपर हुआ था। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर तो बनता है, करते रहिए। और जो आज ही चैनल से जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन हिट करिए, क्योंकि आपको UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY से जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं, जितनी भी न्यूज आती है, तुरंत आपको दी जाती है। अगर आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन हिट करेंगे, तभी आप तक वो न्यूज़ पहुंचेगी और नोटिफिकेशन पहुंचेंगे किसके, यू ओ यू के, ठीक है। अगर आप इससे जुड़े रहना चाहते हैं, HINDIMIRROR से जुड़ा रहना चाहते हैं, तो बेल, बेल आइकन को हिट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं, आपका पेपर का पैटर्न किस तरह का आता है, ठीक है। और ये पैटर्न सभी पर, तीनों ही जो आपके ईयर हैं, BA FIRST YEAR, second year, third year, तीनों पर ही ये पैटर्न जो है लागू होता है। थोड़ा बहुत ही चेंजिंग होता है। और कुछ बच्चे बोलते हैं कि मैडम जो है आपके जो टॉपिक हैं मिले जुले रहते हैं, तो दोस्तों आपको बता दें कि जो BA FIRST YEAR है, बीए सेकेंड ईयर, यहाँ तक कि जो एमए भी हिंदी है, यहाँ तक कि आप जो नेट भी पढ़ोगे यही सिलेबस रहता है मोस्टली। तो टॉपिक मिले जुले रहते हैं, इसमें आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि टॉपिक जो है कॉपी हो रहे हैं, ये वहाँ का टॉपिक है सेकंड ईयर का, तो हम फर्स्ट ईयर में क्यों पढ़ें। तो आप पढ़ सकते हो कहीं से भी कोई टॉपिक उठाकर, अगर आपका टॉपिक वहाँ से मैच कर रहा है, ठीक है। ये तो रही थे आपके टॉपिक के लिए। और दूसरी बात, अब पेपर शुरू करते हैं। तीन आपको मैंने बताया तीन खंडों में विभक्त होता है, क ख ग। पहले लेते हैं खंड क, इसमें आपके आते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, कैसे भी आ सकते हैं। पहले हम देख लेते हैं जो जून का आपका पेपर है, ये जून में आपको पता है कि आपके समर और विंटर दोनों में ही एग्ज़ाम होते हैं UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY में। तो आपका ये समर का पेपर है, यानी कि गर्मियों का। फिर इसके बाद में दिसंबर में जो होता है विंटर सीजन का, वो वाला पेपर आपके लिए लेकर आऊँगी। चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न था इसमें, किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। लड़ाई के समय चाँद निकल आया था, ऐसा चाँद जिसके प्रकाश से संस्कृत कवियों का दिया हुआ शेरी नाम सार्थक होता है। और अब ऐसी चल रही थी जैसे कि बाणभट्ट की भाषा में दंती वीणो देशाचार्य कहलाती। वजीरा सिंह कह रहा था कैसे मन मन भर फ्रांस की भूमि मेरे बूटों से चिपक रही थी जब मैं दौड़ा दौड़ा सूबेदार के पीछे गया था। तो दोस्तों, आपको मालूम होगा कि आपके जो फ़र्स्ट पेपर है 101 उसमें कहानी और उपन्यास से संबंधित है सारे टॉपिक। तो उसमें जो कहानियाँ ली गई हैं, अगर आपको पता है उसमें कहानी जो ली गई है तो उसमें एक है उसने कहा था। उसमें आपके जो अगर आपको पता है कि पात्र कौन कौन से हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि उसमें एक पात्र है वजीरा सिंह। तो आपको एकदम तुरंत समझ जाना चाहिए अगर आपने कहानी पढ़ी है तो ये वहाँ से लिया गया है। तो सभी को पता है, हाई स्कूल सभी ने किया है, हाई स्कूल इंटर। तो संदर्भ में हम क्या लिखते हैं? संदर्भ में हम लिखते हैं कि यह पंक्ति या फिर यह पैराग्राफ या फिर यह पद्यांश गद्यांश लिखते हैं तो कहाँ से लिया गया है? यह कहानी किसने, उसने कहा था से लिए गई है। और इसके लेखक कौन है? अब आपको लेखक का भी नाम पता होना चाहिए। तो लेखक का नाम अगर आपको पता है तो आप लिख सकते हैं कौन है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो इस तरह से इसका संदर्भ तैयार हो गया। बाकी पंक्ति को थोड़ा बहुत चेंज करके आप अपने हिसाब से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो आपके नंबर दस नंबर पक्के हो जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले चलते हैं। अब आते हैं ख खंड पे। अब इसने क्वेश्चन में क्या कहा है कि किसी एक की, किसी एक की आपको करनी है। अगर आपको एक भी पता है तो आप आराम से अपने दस नंबर कैरी कर सकते हैं या जोड़ सकते हैं अपने रिजल्ट में। चलिए देख लीजिए, मेरे बड़े भाई साहब मुझसे पाँच साल बड़े थे, लेकिन केवल तीन दर्जे आगे। उन्होंने भी उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था, लेकिन तालीम जैसे महत्व के मामले में जल्दबाजी से काम लेना पसंद ना करते थे। इस भावना की बुनियाद को मजबूत डालना चाहते थे जिस पर आलीशान महल बन सके। तो ये है मेरे बड़े भाई साहब, आपको पता भी है मेरे भाई साहब जो है वहाँ पर आपका कहानी है और कहानी के लेखक कौन है। मैंने भी पैटर्न बताया था कि संदर्भ में हम क्या लिखते हैं, कहानी का नाम और कहानी का जो लेखक है। तो ये कहानी मेरे बड़े भाई साहब से है और इसके लेखक कौन है, प्रेमचंद जी। और उनके बारे में दो चार लाइनें लिख दीजिए अगर आपने पढ़ी हुई है, लेकिन इससे भी आपका काम चल जाता है और इसको थोड़ा बहुत अपनी लैंग्वेज में आप चेंज करके इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं तो दस नंबर आपके पक्के हो जाते हैं। अब चलते हैं बीस नंबर की ओर। बीस नंबर में क्या है, किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं, क ख ग और आपका है घ। इन चारों में से आपको किन्हीं चार के दो के उत्तर देने हैं। चारों में से बहुत बढ़िया है, क्योंकि चार ऑप्शन, चार क्वेश्चंस में अगर आप दो करते हैं तो मुझे लगता है आराम से आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चंस नहीं हैं आपके पास तो ये मैं नोट्स के रूप में आपको प्रोवाइड करा दूंगी। इन्हीं क्वेश्चंस को मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। पर एक बात है कि क्वेश्चंस कभी रिपीट नहीं होते, बाय चांस ही रिपीट होते हैं, नहीं तो रिपीट नहीं होते हैं क्वेश्चन। पैटर्न आपका आएगा यहीं से, इन्हीं कहानियों में से, परंतु पैटर्न चेंज हो जाता है प्रश्नों का, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं खंड ख। आपका मैं एक काम कर सकती हूँ कि जितनी भी कहानियाँ हैं उनके नोट्स आपको दे दूँगी, तो क्या होगा, अगर आपने डीपली पढ़ लिया है तो क्वेश्चन कैसे भी बने आप आराम से कर सकते हैं। अब जैसे पहला क्वेश्चन ही ले लीजिए, कहानी का अर्थ व स्वरूप स्पष्ट करते प्रमुख भेदों पर प्रकाश डालिए। तो ये तो आपकी यूनिट जो आपके खंड वन है वहाँ से बन गया, कहानी का अर्थ स्पष्ट करिए, स्वरूप पे उसके भेद पर प्रकाश डालिए। फिर आपके बड़े भाई साहब की विवेचना कीजिए, किसकी, प्रेमचंद की कहानी की। बड़े भाई साहब की विवेचना नहीं करनी है, प्रेमचंद की कहानी का क्या आधार है, किन तत्वों के आधार पर उन्होंने लिखी, इस तरह से आपको इसको एक्सप्लेन करना है अपने शब्दों में। और जैनेन्द्र कुमार के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालना है, यानी कि उनकी जीवनी लिखनी है, जीवनी भी आई है देखिए। फिर त्यागपत्र उपन्यास के संरचना शिल्प पर विचार प्रस्तुत करने हैं, यानी कि अपने संरचना शिल्प पर विस्तार से प्रकाश डालना है त्यागपत्र उपन्यास में। तो प्रश्न बहुत इजी हैं, आप इन्हें पढ़ेंगे तो आपको बहुत आसान लगेगा और आप जब इनको करने बैठेंगे तो और भी ज़्यादा आसान लगेगा। चलिए अब आते हैं खंड खा पर। खंड खा में है लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें से आठ हैं, आठ प्रश्न हैं, परंतु आपको कितने करने हैं, प्रत्येक प्रश्न के लिए पाँच अंक निर्धारित है, लेकिन आपको छः प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो चलिए देखते हैं प्रश्न। हिंदी गद्य के विकास, वही मैंने जैसे कहानी का बताया, उपन्यास कहानी विधा में अंतर, दोनों का अंतर दिखाना है। प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यासों पर प्रकाश डालना है। जोन से भी प्रेमचंद युग में प्रेमचंद जी के साथ साथ और भी जो उपन्यासकार हुए हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत बताइए, उनके जितने भी उपन्यास उनके बारे में जिक्र कर दीजिए। आगे देखते हैं, उसने कहा था कि कहानी की प्रतिपाद्य अपनी तरफ से एक टिप्पणी बनाई है। उसने कहा था अगर आपने कहानी पढ़ी हुई है तो उसमें आपको प्रतिपाद्य पर एक टिप्पणी बनानी है। सुहागिनी कहानी के देशकाल या परिवेश पर अपना लेख लिखना है। फिर मृणाल के चरित्र पर प्रकाश डालना है। मृणाल किसकी है, किसकी नायिका है, ये कौन से उपन्यास की नायिका है, अगर आपको पता है तो आप फटाक से उसके बारे में लिख सकते हैं। मृणाल जो है त्यागपत्र की नायिका है। शैलेश मटियानी के जीवन, देखिए जीवनी, दो जीवनी आ चुकी हैं तो जीवनी जरूर पढ़िए, ठीक है। दो जीवनी आ चुकी है यहाँ पर, जितने भी आपके ज़्यादा लेखक नहीं हैं तो सब तीन आपके प्रेमचंद जी हो गए हैं, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जैनेन्द्र और जो है साथ में आपके शैलेश मटियानी, तो चार पाँच हैं आपके सिलेबस में इसमें फर्स्ट पेपर में, तो आप आराम से इनको पढ़ सकते हो। अब अपना अपना भाग्य कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखना है तो थोड़ा बहुत उसको पढ़ लीजिए और फिर अपने शब्दों में उस कहानी को लिख डालिए तीन चार पेज की। चलिए अब आते हैं आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न पर। अब देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा लगता है कि हम ये प्रश्न कहाँ ढूंढेंगे, कैसे ढूंढेंगे, हमें पूरी छाननी पड़ेगी तब हमें ये प्रश्न हम सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो इनको मैं आपके सॉल्व करा देती हूँ। प्रेम सागर के लेखक कौन हैं तो लिख लीजिए लल्लू लाल, टिक कर लीजिए फटाफट।
रचना काल की दृष्टि से हिंदी का सर्वप्रथम उपन्यास कौन सा माना गया है? परीक्षा गुरु, फटाफट टिक करिए जल्दी से। शतरंज के खिलाड़ी के लेखक कौन हैं? प्रेमचंद जी हैं। आगे नई कहानी आंदोलन से जुड़े कहानीकार हैं मोहन राकेश। चलिए आगे चलते हैं। मलबे का मालिक कहानी के लेखक कौन हैं? तो आपके इसके भी मोहन राकेश हैं, ठीक है। अब आपके आते हैं सत्य असत्य पर, तो असत्य असत्य देख लीजिए। अगर आपने पढ़ी है कहानियाँ तो आप तभी इसको सॉल्व कर पाएंगे। सुहागिनी कहानी की केंद्र में पद्मावती है, अगर आपने पढ़ी है तो पता है आपको पद्मावती ही इसके केंद्र में है, तो क्या हुआ? सत्य हुआ। बड़े भाई साहब कहानी का प्रकाशन 1936 में, तो ये रोंग है, इसको लिख लीजिए, ये प्रकाशन हुआ 1910 में, ठीक है। और आपको मैंने भी बताया है कि दो भाइयों के परस्पर संबंध, अधिकार और तत्कालीन शिक्षा जो व्यवस्था है उसका इसमें सूक्ष्म चित्रण दिखाया है। अब अगला प्रश्न देख लीजिए। जैनेन्द्र कुमार ने उपन्यासों को मनोवैज्ञानिक सत्य पर लाने का प्रयास किया। सभी को पता है कि जैनेन्द्र जी जो हैं एक मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार हैं। साथ में इन तीन के नाम ज़्यादा लिए जाते हैं, इला चंद्र जोशी, मैं बता देती हूँ आपको, और भी इला चंद्र जोशी और आगे ये तीनों जो हैं बहुत बड़े जो हैं कहना चाहिए मनो मनोविश्लेषणवादी जो हैं उपन्यासकार रहे हैं, तो ये राइट है आपका, ठीक है। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, महावीर प्रसाद द्विवेदी की पंक्ति है, तो ये रॉन्ग है। ये पंक्ति है भारतेंदु हरिश्चंद्र की, इसको आप नोट कर लीजिए। अब मैं इसका आपको अर्थ ही बता देती हूँ। निज, निज मतलब अपनी, अपना, निज माने होता है अपना, ये आपने व्याकरण में भी पढ़ा है निज के बारे में। भाषा उन्नति है मतलब अपनी भाषा से ही हम उन्नति कर सकते हैं। सब उन्नति को मूल, तो अगर हम जो है अपनी भाषा से उन्नति करेंगे तो यही सब उन्नति की मूल है, यानी कि इसी से हम सारी उन्नति कर सकते हैं। किससे? अपनी भाषा से। तो ये पंक्ति जो है उनके द्वारा नहीं कही गई, भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा कही गई है। और आपको बता दें उनकी कविता है एक निज भाषा, वहाँ से ये ली गई है। और ये जो पंक्ति है ये दोहा है, और ये जो कविता है इनकी दस दोहों में डिवाइड है, ठीक है। इस पंक इस कविता में जो मैंने बताया निज भाषा एक कविता है, वहाँ से लिया गया है, और ये दस दोहों की कविता है। थोड़ा मैंने आपको डीपली नॉलेज दे दी, क्या पता यहाँ से भी कुछ आ जाए आपका। आगे आपका मलबे का मालिक कहानी भारत विभाजन के फलस्वरूप पैदा हुई मनस्थिति पर आधारित है। अगर आपने कहानी पढ़ी है तो आपको इसका पता होगा कि यह किस पर आधारित है, तो ये सत्य है, ये जो है भारत विभाजन के आधार फलस्वरूप पर भी पैदा हुई है। यानी कि जब ये मलबे का मालिक आप पढ़ोगे तो इस कहानी में थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ दो चार लाइनों में कि जब विभाजन होता है तो एक व्यक्ति होता है, वो फिर दोबारा अपने शहर लौट कर आता है, तो वहाँ पर जो उसका घर बार होता है उसका क्या हो जाता है, मलबा बन जाता है, एक मलबे का ढेर बन जाता है। तो इस वजह से उन्होंने ये कहानी लिखी, ठीक है। चलिए आपका पेपर सॉल्व हो चुका है, पसंद आया है पेपर सॉल्विंग आपको तो फिर लाइक एंड शेयर तो बनता है, करिए और हिंदी मिरर के साथ जुड़े रहिए।